Polytechnic ke baad placement nahi huwa तो कॉलेज पूरा पैसा वापस करेगा। सोचो अगर ऐसा होता कि भाई पॉलिटेक्निक के बाद Placement नहीं हो रहा है और कॉलेज आपका पैसा रिटर्न कर रहा है। जिस दिन ऐसा रूल अप्लाई हो जाएगा ना, उस दिन जो टेक्निकल फील्ड है इंडिया की वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ग्रो हो जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, Polytechnic Adda चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और पहली बार चैनल पे आए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। देखो गाइस, अभी इतने ज़्यादा पॉलिटेक्निक के कॉलेज खुल गए हैं। मैं यूपी का रहने वाला हूँ और मैं बात कर लूँ यूपी में ही लगभग चालीस हज़ार, चालीस से पैंतालीस हज़ार सीटें जो हैं, लगभग मतलब गवर्नमेंट सीटें हैं, उसके अलावा प्राइवेट लाखन सीटें हैं, तो मतलब डेढ़ लाख के करीब में सीटें हैं पॉलिटेक्निक की। और ऐसे में डेढ़ लाख स्टूडेंट पॉलिटेक्निक करने आते हैं तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क होता है कि भाई कितने परसेंट लोगों की जॉब लगती है। मुझे नहीं लगता कि डेढ़ लाख लोगों में से पंद्रह परसेंट लोगों की भी जॉब लग पाती है। पंद्रह परसेंट में मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया है। कभी आप बैठ के डेटा देखोगे, कभी बैठ के एनालिसिस करोगे, फिर आपको ये बात समझ में आएगी कि शायद आपने पॉलिटेक्निक करना, आपका जो डिसीजन था वो पूरी तरह सही था या पूरी तरह गलत था, उस पर आप पूरी तरह खरे उतरे या पूरी तरह से फेल हुए। ये बातें मैं इसलिए बोल रहा हूँ ना कि आप अपने आप को एनालाइज करो कि भाई आप पॉलिटेक्निक करने आए हो, कौन से कॉलेज से आए हो, कौन क्या कॉलेज Placement देगा या नहीं, या जॉब लगेगी या नहीं। पहले उतना अवेयरनेस नहीं था, आज से दो तीन साल पहले कह लो को कोरोना से पहले उतनी अवेयरनेस नहीं थी लोगों में। अब यूट्यूब का ज़माना आ गया, यूट्यूब पे एक्टिव हो गए, जियो आ गया है, जियो ने घर घर नेटवर्क दिया, इंटरनेट का विस्तार हुआ इंडिया में। ऐसे में बहुत सारे क्वेश्चन मार्क उठे कि भाई आ, लोग अब जान गए हैं कि ये कॉलेज Placement देगा या नहीं, लेकिन फिर भी गलती करके एडमिशन लेते हैं। क्यों? क्योंकि दिमाग पे हावी हो जाता है, अरे मेरा साल बर्बाद हो जाएगा। एक साल बर्बाद कर लेना मेरे हिसाब से बेटर है। एक साल आप बर्बाद करके एक अच्छे कॉलेज में चले जाते हो तो पूरी लाइफ सुधर जाती है, और एक साल अगर आप बर्बाद नहीं कर पाते हो, किसी घटिया कॉलेज में चले जाते हो, पूरा मानव जीवन बेकार हो जाता है। तो ये चीज़ मैं इसलिए बता रहा हूँ ना कि आपको समझना पड़ेगा, और I think government को एक्शन लेना चाहिए भाई कि जो कॉलेज Placement ना दे, एक रेशियो निकाल देना चाहिए कि भाई 80% या 90% आपको Placement देना पड़ेगा, 90% Placement कॉलेज, क्योंकि कॉलेज एक्टिव नहीं होता, कॉलेज एफर्ट ही नहीं डालता कंपनी लाने के लिए। कुछ जो अच्छे कॉलेज हैं वहाँ Placement सेल है, Placement सेल लोगों से बात करता, कंपनियों से बात करता कि आपके लिए कितने बंदे चाहिए, क्या वो चीज़ें हैं, तो फिर उस हिसाब से मैनेज हो जाती है चीज़ें। लेकिन बहुत सारे कॉलेज हैं सिर्फ डिग्रियां बेच रहे हैं, ये लो भैया पैसा जिस तरह उड़ाओ और अपनी डिग्री ये लेकर के जाओ, जॉब वॉब से हमसे कोई लेना देना नहीं। हमारे यहाँ फैकल्टी पाँच हज़ार रुपये महीने पढ़ा रहे हैं तो हम कहाँ से तुमको बीस हज़ार महीने की जॉब दे दें।
तो जहाँ ना फैकल्टी अच्छी है, ना लैब अच्छा है, ना चीज़ें अच्छी है, सिर्फ डिग्रियाँ कौड़ी के भाव बिक रही हैं। कौड़ी के भाव नहीं, आपके माता पिता का हार्ड अर्न मनी है कि आपके माता पिता ने जो कठिन परिश्रम से पैसा कमाया है वो पैसा कहीं ना कहीं लूट रहे हैं ये सब। तो आपको डिसाइड करना है कि भाई आप उसमें कितना खरे उतरते हो, चीज़ें किस तरह से आपके लिए बेटर होती हैं और कैसे आपका करियर आगे बढ़ता है। अगर आप सही तरीके से सही डायरेक्शन में अपने करियर को लेके जाना चाहते हो तो पॉलिटेक्निक करो, लेकिन सोच समझ से और पूरी प्लानिंग होनी चाहिए कि कौन सा कॉलेज, कौन सा ब्रांच पास आउट होंगे तो क्या फ्यूचर होगा। बाय the way दो परसेंट दस परसेंट भी चांसेस हो कि भाई Placement नहीं हो पाएगा, आप दूसरा कॉलेज लो, ठीक है। लेकिन एक बात मैं कहूँगा, अगर आपको लगता है कि इस साल अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा, ड्रॉप कर जाओ, ठीक है, कोई बात नहीं, इट्स ओके. आपको नेक्स्ट ईयर अच्छा कॉलेज मिले उसमें एडमिशन ले लो। तो ये प्रोसेस है, अगर आप प्रोसेस को नहीं समझोगे, चीज़ें नहीं एनालिसिस करोगे, चीज़ें ऑप्टिमाइज नहीं करोगे, करियर आगे नहीं बढ़ेगा, करियर ध्वस्त हो जाएगा। फिर समझ नहीं पाओगे कि कैसे जाएं, किस तरह से करें, किस तरह से चीज़ें होंगी, किस तरह से चीज़ों पे काम करना चाहिए। मेरा काम था एग्जैक्टली आपको बताना कि भाई ये चीज़ ऐसे काम करती है और इस तरह से इन चीज़ों पे काम करना चाहिए, और आपका काम है उस पर एक्शन लेना। जब तक आप उस पर एक्शन नहीं लोगे, समझोगे नहीं, जानोगे नहीं, तब तक शायद आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा। वीडियो में इतना ही। जिन लोगों को करियर काउंसलिंग चाहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, एक बार जा करके ज़रूर देखें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.